नमस्कार दोस्तों, UP NHM की नई भर्ती के बारे में हम आपको बताने वाले हैं। बहुत सारे कैंडिडेट्स के मैसेज आ रहे थे कि नई वैकेंसी कब तक निकाली जाएगी। डियर साथियों, नई वैकेंसी के बारे में अपडेट आ चुका है और अब जो कंडीशन है, यानी कि इस समय कितने कैंडिडेट्स काम कर रहे हैं, कितनी वैकेंसियाँ फिलअप है और कितनी रिमेनिंग है, इसके बारे में भी हम आपको बताने वाले हैं। सबसे पहले आप देख लीजिए दोस्तों, ऑफिशियल नोटिफिकेशन के बारे में हम आपको बताएंगे। इसमें देखिए, जो विधान परिषद के द्वितीय सत्र 2024 के प्रथम गुरुवार हेतु जो अ, मीटिंग हुई थी, उसमें निर्धारित श्री देवेंद्र प्रताप सिंह माननीय सदस्य विधान परिषद द्वारा पूछे गए तारांकित प्रश्न संख्या 25 का उत्तर। देखिए, इसमें एनएचएम कर्मियों के बारे में परमानेंट के बारे में भी पूछा गया था, तो उसमें भी जवाब बताया गया था, जो मैंने आपको अच्छे तरीके से बताया था। और इसमें पूछा गया है कि जो वैकेंसी है, देखिए, क्या उप मुख्यमंत्री चिकित्सा एवं स्वास्थ्य बताएंगे कि चिकित्सा स्वास्थ्य विभाग में वर्तमान में कितने संविदा कर्मी और किस किस संवर्ग में कार्यरत हैं। तो सबसे पहले इसमें पूछा गया है कि वर्तमान में कितने संविदा कर्मी कार्यरत हैं और किस किस संवर्ग में काम कर रहे हैं। तो इसमें देखिए, सब कुछ अच्छे तरीके से बताया है कि इतने आपके कैंडिडेट्स इस प्रोग्राम में काम कर रहे हैं और इतने चिकित्सक हैं। तो देख लीजिए आप लोग, महानिदेशक चिकित्सा एवं स्वास्थ्य सेवाएं, यहाँ पर देखेंगे इतने कैंडिडेट्स यहाँ, यहाँ पे इतनी जो है भर्ती हैं। महानिदेशक परिवार कल्याण विभाग में स्वास्थ्य मिशन द्वारा नियुक्त संवर्ग संविदा कर्मी 5 हैं। और इसमें देखिए एएनएम कितनी है, अन्य स्टाफ नर्स कितने हैं, स्टाफ nurshing स्टाफ कितने हैं। एएनएम की अगर बात की जाए, पंद्रह हज़ार चार सौ बयासी टोटल एएनएम है जो कि एनएचएम के थ्रू हैं, और अन्य nurshing स्टाफ तेरह हज़ार सात सौ पचासी हैं, लैब टेक्नीशियन हैं पाँच हज़ार एक सौ चार और फार्मासिस्ट हैं एक हज़ार छः सौ पंद्रह, मेडिकल ऑफिसर सत्रह सौ बारह हैं, स्पेशलिस्ट चिकित्सक हैं पाँच सौ सत्तासी, कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर्स जो हैं दोस्तों उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा हैं सत्रह हज़ार सौ, जो कि काफ़ी संख्या में है। और दोस्तों कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर्स की नई भर्ती भी आने वाली है और जो पचपन सौ बयासी वाले कैंडिडेट्स हैं उनका भी डीवी होने वाला है, तो वो कंप्लीट करके यहाँ पे संख्या और ज़्यादा हो जाएगी। वहीं बात करें ओटी टेक्नीशियन की दो सौ नब्बे हैं, एक्सरे टेक्नीशियन एक सौ इकतालीस हैं, अन्य अठारह हज़ार नौ सौ छत्तीस यहाँ पर काम कर रहे हैं। वहीं सात चीज़ आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना के तहत डिस्ट्रिक्ट प्रोग्राम कोऑर्डिनेटर पैंसठ हैं। ठीक है, अब दोस्तों नई भर्ती के बारे में पूछा गया है। देखिए यहाँ पर नई भर्ती के बारे में अगर मैं आपको बताऊँ, यहाँ पर पूछा गया है क्या स्वास्थ्य विभाग में कर्मचारियों की कमी को दृष्टिगत रखते हुए संविदा कर्मचारियों की संख्या बढ़ने पर विचार करेंगे। तो देखिए इसमें बताया गया है यानी कि वैकेंसी दोबारा से आएगी या नहीं आएगी, सिंपल भाषा में इस चीज़ का मतलब ये है। तो इसमें प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना के अंतर्गत कर्मियों की तैनाती राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण भारत सरकार द्वारा जारी निर्देशों के क्रम में की जाती है। जिन जनपदों में सॉरी जिन जनपदों में किन्हीं कारणवश पदों के सापेक्ष कर्मियों की तैनाती रिक्त है, उन जनपदों में जिला स्वास्थ्य समिति द्वारा आवश्यकता अनुसार नए कर्मियों की तैनाती की जाती है।
उत्तर प्रदेश एड्स नियंत्रण सोसाइटी में संविदा कर्मियों की नियुक्ति राष्ट्रीय एड्स नियंत्रण संगठन नाको की गाइडलाइन के अनुसार की जाती है। तो दोस्तों, जो जैसे मान के चलिए किसी भी डिस्ट्रिक्ट में किसी स्टाफ की कमी है तो उसके अकॉर्डिंग वो इन्फॉर्मेशन ऊपर पहुंचाई जाती है और उसके अकॉर्डिंग वैकेंसियों को जारी किया जाता है। तो इसके रिगार्डिंग ये है कि आपके लिए वैकेंसी नहीं आने की चांस पूरे पूरे हैं। बाकी कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर्स की वैकेंसी आ सकती है और जो nurshing स्टाफ है उसकी थोड़ा सा भी कभी कम चांस है, एएनएम की आ, आ सकती है। तो उसके रिगार्डिंग जो भी लेटर आएगा वो बताएंगे, एडवर्टाइजमेंट जारी हो जाएगा तो बता देंगे आपको। बाकी बने रहें आप हमारे चैनल पर, आपको सारी जानकारी मिलती रहेगी। ठीक है, उम्मीद है अभी के लिए आप अभी के लिए इतना ही। नेक्स्ट।